हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Tecno Camon 20s Pro phone में आप लोग developer option kaise ला सकते हो। अगर आपके पास एक Tecno Camon 20s Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको developer option को लाना है, अगर आपको आपके फ़ोन में developer mode नहीं मिल रहा है और आपको पता ही होगा developer mode में जो बहुत सारे सेटिंग्स होते हैं, अगर आपको उन सेटिंग्स को यूज़ करना है या किसी किसी सेटिंग्स में आपको कुछ चेंजेस वगैरह करना है लेकिन आपको developer mode नहीं मिल रहा है, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में developer mode को ला सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। developer option को लाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद my phone का ऑप्शन मिलेगा, my phone पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिलेगा। तो इस बिल्ड नंबर पे जो आपको सात बार लगातार टैप करना है। तो कैसे करना है गाइस ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये रहा बिल्ड नंबर, तो इस पर हम नॉन स्टॉप सात बार टैप करते जाएंगे। तो किस इस तरीके से टैप करते जाना है। तो जब आप लोग सात बार टैप करोगे तो अपने फ़ोन का जो स्क्रीन लॉक होता है गाइस उसका ऑप्शन आएगा, उसको डाल दीजिए। डालते ही देख सकते हैं you are now a developer, आपका जो developer mode है वो एक्टिवेट हो चुका है। अभी एक्टिवेट तो हो गया गाइस, लेकिन developer mode हमें मिलेगा कहाँ पर, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको सेटिंग्स में आना है, नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे मिलेगा आपको सिस्टम का ऑप्शन। सिस्टम पे क्लिक करेंगे और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको मिलेगा developer option, इस पर क्लिक कर दीजिए। देख सकते हैं ये ऑन है और यहाँ पर सेटिंग्स वगैरह भी देख सकते हैं यहाँ पर आ चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Tecno Camon 20s Pro phone में आप लोग developer option को ला सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।